नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल commerce dev में। और आज हम डिस्कस करेंगे टेन facts about budget. Budget से जुड़ी कुछ बातें जो आप शायद नहीं जानते होंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि एक फरवरी को हमारे देश का बजट आता है और आम जनता के सामने से पेश किया जाता है। इसी तरीके से इस साल भी एक फरवरी को आम जनता के सामने बजट पेश किया गया। अब हम जानेंगे कि टेन facts क्या-क्या है उस बजट के बारे में जो अब तक हर साल हमारे सामने पेश होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत का पहला बजट कब पेश हुआ था? तो भारत का पहला बजट पेश हुआ था सात अप्रैल अठारह सौ छियासठ को by East India Company to the British crown, यानी कि ब्रिटिश राज को पेश किया गया था भारत का पहला budget by James Wilson, East India Company के द्वारा, जिन, जिन, आ, और उनमें से भी अगर मैं स्पेसिफिकली कहूँ तो जेम्स विल्सन के द्वारा भारत का पहला बजट पेश किया गया था। अगर हम बात करें पहले भारत के बजट आफ्टर इंडिपेंडेंस, यानी कि स्वतंत्रता की प्राप्ति के बाद भारत के पहले बजट के बारे में, तो वो पेश किया गया था 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को by R K Sanu by R K Shanmukham Chetty. और ये जो बजट पेश किया गया था इसके अंदर जो टोटल रेवेन्यू हमारा जनरेट हुआ था वो था 171.5 करोड़, वाइल हमारा एक्सपेंडिचर था 197.39 करोड़। अगर आप आज के टर्म्स में बात करें तो ये रेवेन्यू आपको बहुत कम दिखता है, बट जब हमारा इंडिपेंडेंस के बाद पहला बजट पेश किया गया था उस समय मात्र रेवेन्यू था 171.5 करोड़। अगर हम बात करें नेक्स्ट हमारे फैक्ट के बारे में, तो indian budget को हिंदी में पहली बार पेश किया गया था सन 1955 में। उससे पहले इंग्लिश में ही ये बजट पेश होता था, लेकिन 1955-56 में बजट डॉक्यूमेंट इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में प्रिंट होने लगे। उसके बाद नेक्स्ट फैक्ट की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा बजट किस फाइनेंस मिनिस्टर ने पेश किए हैं, तो सबसे ज़्यादा बजट पेश किए हैं Morarji Desai, the former prime finance minister of India. उन्होंने रिकॉर्ड 10 बार बजट को पेश किया था। तो यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा कि सबसे ज़्यादा बार बजट किन किस फाइनेंस मिनिस्टर ने पेश किए थे, तो वो थे मोरारजी देसाई। नेक्स्ट फैक्ट है हमारा first women to present budget. तो ये वही औरत, वही औरत है जो हमारी, यानी कि फर्स्ट वुमेन वही है जो हमारे इंडिया की पहली प्रधानमंत्री बनी थी, यानी none other than Indira Gandhi ji. उन्होंने ही भारत का पहला बजट पेश किया था एज ए महिला। तो भारत की पहली महिला जिन्होंने बजट पेश किया था वो है इंदिरा गांधी। लेकिन Nirmalasitaraman जी को भी बोला जाता है कि वो पहली महिला फाइनेंस मिनिस्टर थी जिन्होंने बजट को पेश किया, यानी इंदिरा गांधी जी ने जब बजट पेश किया था तब वो फाइनेंस मिनिस्टर नहीं थी, वो एज ए प्राइम मिनिस्टर उन्होंने पेश किया था। नाउ अब बात करते हैं नेक्स्ट फैक्ट की ब्लैक बजट, यानी कि एक बजट जिसको ब्लैक बजट भी कहा जाता है, वो कौन सा बजट था? वो बजट था जो प्रेजेंट हुआ था 1973-74 में। उसे हम ब्लैक बजट क्यों कहते थे? क्योंकि उस समय के हिसाब से उस समय की डेफिसिट, बजट डेफिसिट, जिसे मैंने पिछले वीडियो में समझाया हुआ था, उसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। तो उस समय की बजट डेफिसिट काफ़ी हाई थी, 550 करोड़, इसीलिए उसे बजट ब्लैक बजट भी कहा जाता है। उसके बाद आता है द एपोकल बजट। इपोकल का मतलब होता है टर्निंग पॉइंट। ये कौन सा बजट था? तो ये बजट था 1991 में पेश किया गया मनमोहन सिंह जी के द्वारा। इसे हम कहते हैं इपोकल बजट भी कहा जाता है। ऐसा क्यों? क्योंकि 1991 में लाई गई एलपीजी पॉलिसीज यानी कि लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, इन पॉलिसीज के द्वारा काफ़ी ज़्यादा इंडियन इकोनॉमी में टर्निंग आया था, तो इसीलिए इसे द इपोकल बजट भी कहा जाता है। नेक्स्ट अगर हम कहें बात तो द मिलेनियम बजट। अब ये मिलेनियम बजट कौन सा है? तो ये बजट है 2000 में पेश किया गया बाय यशवंत सिन्हा द्वारा। इसे हम मिलेनियम बजट क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके अंदर आईटी का रिवोल्यूशनाइज्ड भी बताया गया था, इसीलिए इसे मिलेनियम बजट भी कहा जाता है। और ये पेश किया गया था 2000 में बाय यशवंत सिन्हा। उसके बाद कहा जाता है चेंज इन टाइम, यानी कि सबसे 2001 में जब finance minister then then finance minister Yashwant Sinha, उन्होंने 5 बजे से 11 बजे का टाइम चेंज किया था, यानी पहले बजट पेश होता था 5 बजे और 2001 से ही जो हमारे बजट है वो पेश होने लगा 11 बजे। 5 बजे इसलिए पेश होता था ताकि जो ब्रिटिश है, ब्रिटिश के जो शासन अधिकारी है उनको सुनने में, उसको बजट को समझने में उनको ज़्यादा दिक्कत ना आए, क्योंकि उनके टाइम के अकॉर्डिंग ये चीज़ें चलती थी। लेकिन 2001 में इसे डिनाई किया गया और इंडियन, ताकि इंडियन को ज़्यादा सुविधा हो, इस वजह से 11 बजे बजट को पेश किया जाने लगा। नेक्स्ट फैक्ट है about change in time. From 2017 budget को 1 फरवरी को पेश किया जाने लगा रेदर देन लास्ट फरवरी को या फिर फर्स्ट वीक ऑफ मार्च के बजाय, यानी कि 2017 से ही बजट को पेश किया जाने लगा फर्स्ट फरवरी को। और इसके साथ ही रेल बजट को भी मर्ज कर दिया गया यूनियन बजट के साथ। इससे पहले अगर आप 2017 से पहले के बजट देखेंगे तो वहाँ पे दो बजट पेश होते थे बाय भारत सरकार, जिसमें एक बजट होता था फाइनेंशियल बजट या जिसे हम बोल सकते हैं नॉर्मल बजट, और दूसरा होता था रेल बजट जो हमारे रेल मिनिस्टर जो है वो पेश करते थे। तो आज का वीडियो बस इतना ही। आई होप आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिए। Thank you very much, good day, good bye.